नमस्कार दोस्तों एवं भाइयों बहनों, आप सभी लोगों का स्वागत इस video के अंदर मैं करता हूं। दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पर जैसा देख पा रहे हो, S S C dot G O V dot India dot website है, डॉट इन मतलब india के अंदर ही एसेसिबल है ये website. मतलब इस website पर सिर्फ आप एंटायर भारत से ही एसेस कर सकते हैं। जो इंसान भारत के बाहर है, सपोज करना जैसे कि केन्या है, कुवैत है, या फिर चाइना है, चड है, canada है, ठीक है, या फिर कोई ऐसा कंट्री जो india के बाहर का है, वहाँ से आप इस website पर एसेस नहीं कर सकते हैं। ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि भारत सरकार की जो अंडर SSC आता है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन आता है, उसने यहाँ पर नोटिस निकाल दिया है अठारह जुलाई, यानी आज अभी एक घंटे पहले का ये नोटिस है। इसमें आप लोगों की CHSL यानी कि combined higher secondary level examination, जो पूरे एंटायर india से 12th पास कैंडिडेट्स की वैकेंसीज होती हैं, उसका जो पहला एग्ज़ाम हुआ था टीयर वन का, उसका टेंटेटिव Answer Keys, इसके साथ साथ रिस्पॉन्स सीट की किस कैंडिडेट ने किस क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन अपनी तरफ से दिया था आंसर के तौर पे। दूसरा एक्चुअल में सॉरी एक्चुअल में उसका आंसर क्या है, ये दोनों की दोनों चीज़ें आपकी आउट हो गई हैं। तो जितने भी लोग एंटायर india में bihar, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और कर्नाटका, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र और इसके अलावा गुजरात से, केरला से, असम से, या फिर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना से, इन सारे एरियाओं से, मतलब पूरे north, south, east, west, entire India से आप जिन भी लोगों ने फॉर्म डाला था, इसका CHSL का मैं आपसे कहूँगा आप तुरंत जाइए ऑनलाइन SSC के website पे और अपने आंसर की ज़रूर जल्दी से जल्दी चेक करिए। इस video के नीचे आपको मेन website का लिंक, आंसर की चेक करने का डायरेक्ट लिंक, जो कि आप अपने अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को डालकर Login करके अपने कैंडिडेट डैशबोर्ड में देखोगे, वो यानी कि दो लिंक, एक website का लिंक, एक आपके डैशबोर्ड के लिए कैंडिडेट Login लिंक और एक आपका आंसर की नोटिस।
ये तीनों मैंने video के नीचे प्रोवाइड कराए हैं। और आप एंटायर india, पूरे भारत से कहीं से भी हैं तो आप सभी का स्वागत है इस video के अंदर। दोस्तों आप सभी को बधाई, आपका टीयर वन टेंटेटिव answer key है, फाइनल आंसर की आपको भी पता है ये फाइनल आंसर की कब आता है, जब CHSL का पूरा रिक्रूटमेंट हो जाता है, फाइनल रिजल्ट आ जाता है, उसके बाद वो फाइनल आंसर की देता है। अगर CHSL exam में टीयर टू नाम का भी कुछ है कि जैसे वो टीयर वन करा रहा है उसके बाद टीयर टू ऐसा कुछ कराएगा, तो अगर टीयर टू एग्जाम कराता है CHSL में होता है, आपने देखा होगा नोटिफिकेशन में आपको क्लियर बताया था। और अगर CHSL का टीयर सेकंड एग्जाम होगा तो इसका मतलब यह है कि आपके फाइनल आंसर की जो आपकी टीयर वन की है वो विद इन वन वीक या टेन डेज के अंदर इसी SSC के website पर आ जाएगी। ठीक है, तो आप सभी को पहले तो स्वागत इस video में, सभी लोगों का, एंटायर india का ही नहीं बल्कि विश्व भर के हर एक व्यक्ति का, पूरे world के, पूरे विश्व के, पूरे दुनिया के हर व्यक्ति का स्वागत इस video में करता हूं मैं, आप सभी भाइयों का, बहनों का या जो भी लोग हैं सबका ही। और आप इस video के माध्यम से S S C dot G O V dot in website पर अट्ठारह जुलाई, मतलब आज का ही नोटिस है, uploading of tentative answer keys along with candidates response sheets of combined higher secondary level examination tier 1 2024, इस पर क्लिक कर लेना, यहाँ से आपको दिख जाएगा। ठीक है, और आज 18 जुलाई है, अभी जिन भी लोगों ने CGL का फॉर्म नहीं भरा है, ठीक है, CGL एक बहुत अच्छी वैकेंसी है दोस्तों, ये वैकेंसी का फॉर्म क्लोज होने के बाद आप इस पर फॉर्म नहीं डाल सकते हैं। और india कंट्री में हर साल CGL में 25 लाख लोग फॉर्म भरते हैं। पिछले साल 24 लाख के करीब लोगों ने CGL पर फॉर्म भरा था, जबकि सात हज़ार आठ हज़ार वैकेंसियाँ थी। इस बार सत्रह हज़ार वैकेंसी हैं, तो आप मान लीजिए कि 30 लाख लोग आराम से फॉर्म भर देंगे इस बार SSC CGL में। और जितने भी SSC CGL के व्यक्ति फॉर्म भर रहे हैं, 30 लाख कैंडिडेट जितने भी फॉर्म भरेंगे, इसके लिए आप सबसे यही कह रहा हूँ दोस्तों, प्रिपरेशन करिए। मैं आपका video आज शुरू कर दूंगा, प्रिपरेशन शुरू कर दूंगा इधर youtube पर ही, तो आप वहाँ से प्रिपेयर करके अपने एग्जाम को निकालिए। CGL का प्रिपरेशन हम इधर लेंगे आपके लिए। CGL MTS यानी सत्रह हज़ार CGL से आठ हज़ार MTS और हवलदार वैकेंसीज पूरे एंटायर india की हैं, तो अट्ठारह हज़ार अट्ठारह हज़ार और आठ हज़ार यानी छब्बीस से सत्ताईस हज़ार लोगों को जॉब CGL और MTS से मिलेगा india कंट्री में। MTS हवलदार का फॉर्म इस महीने की तीस तारीख तक बंद हो रहा है, वहीं CGL का फॉर्म इसी महीने की तेईस तारीख तक बंद हो जाएगा। यानी आपके पास आज सिर्फ चार से पाँच दिन है फॉर्म डालने का, आप डाल लो। ठीक है, MTS हवलदार में 10th qualification चाहिए होती है, कैंडिडेट सिर्फ दसवीं पास कर जाए, स्कूल स्कूल जाकर पढ़कर फॉर्म भर दे। लेकिन CGL के लिए कॉलेज जाकर कोई डिग्री लेना ज़रूरी है, BCA, BBA, BCom, BTech बी आर्किटेक्चर और बी प्लानिंग, कोई सी भी एक्सेप्ट हो जाती है, ठीक है। ये दो फॉर्म अभी SSC ने खोले हुए हैं। भारत देश में अगर आप सरकारी जॉब ढूंढ रहे हैं, पूरे भारत देश के किसी भी एरिया में हैं आप, दिल्ली में है, पंजाब में है, कर्नाटका, केरला, असम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना या पूरे india में कहीं पर भी अगर आप हैं तो ये दोनों फॉर्म आप डाल सकते हैं। आप डिग्री वाले हैं तो सीजीएल और अगर 10th पास है तो mts और हवलदार, इन दोनों फॉर्म को डाल सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो डाल लीजिए जल्दी, सौ सौ रुपये में आप दोनों फॉर्म डालते हैं तो दो सौ रुपये में आपका सीजीएल और हवलदार mts दोनों डल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप डाल लेना। गवर्नमेंट जॉब होगी ये। mts को पच्चीस तीस हज़ार का सैलरी होता है, एक सीजीएल पोस्ट के व्यक्ति को पचास हज़ार, साठ, सत्तर, अस्सी हज़ार तक का सैलरी होता है। सीजीएल की सबसे अगर वर्स्ट पोस्ट बताऊं, मतलब जिसमें कम सबसे कम सैलरी मिलती है, ऐसी पोस्ट सीजीएल की जो है उसमें उसमें भी व्यक्ति को तीस पैंतीस से तीस पैंतीस या फिर चालीस हज़ार तक सैलरी मिल जाती है। मतलब सीजीएल की सबसे ख़राब पोस्ट पर भी पैंतीस से पैंतीस चालीस हज़ार रुपये पर मंथ व्यक्ति कमा सकता है सीजीएल पोस्ट की सबसे लोएस्ट पोस्ट को लेकर। मतलब सीजीएल की सबसे ऐसी पोस्ट जिसमें सैलरी कम मिलती है वो वाली पोस्ट भी पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये तक की सैलरी उस पोस्ट पर है, ठीक है। और बेस्ट पोस्ट की तो आप जानते ही हैं, सीजीएल की बेस्ट पोस्टों में तो अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार इस इतने से शुरुआत होती है, ठीक है। भारत देश में अस्सी नब्बे हज़ार की सैलरी मिलती है सीजीएल पोस्ट के लोगों को। आप मानते नहीं हो इस बात को तो आप खुद नोटिफिकेशन में भी देख सकते हो। यहाँ पर कुछ बेसिक पे, महंगाई भत्ता सब मिलाकर आप देखते हैं, मतलब तो अस्सी से नब्बे हज़ार प्लस बनती है आपकी सीजीएल के अंदर सैलरी। और वही जो कि हायर पोस्ट की बता रहा हूँ, अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार, एक लाख तक पर मंथ की होती है। यानी तीस दिन काम करेगा व्यक्ति, उसको एक लाख रुपए तक आराम से मिलते हैं उन पोस्ट पर। हालांकि उसके लिए आपको tier one, tier two, tier one सब निकाल लेते हैं, टीयर टू में अच्छे खासे स्कोर करने पड़ते हैं मार्क्स, जिससे कि आपका सिलेक्शन हो जाए सीजीएल के अंदर, ठीक है। समझ आ रहा है सब लोगों को? तो ध्यान से सुनिएगा ये सारी बातें। इस video में हम आपका आंसर की CHSL tier one यानी फर्स्ट फेज एग्जाम का आ चुका है, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। और जो कैंडिडेट ने अपना रिस्पॉन्स दिया था, किस क्वेश्चन का कौन सा आंसर वो करके आया है सेंटर पे, तो रिस्पॉन्स शीट और अपनी टेंटेटिव आंसर की को डाउनलोड कर ले, ठीक है। सभी लोग जाके डाउनलोड भी करना, देख भी लेना। इसका टाइम एक लिमिटेड होता है, अब वो टाइम कब तक का है वो मैं आपको इस video में बता देता हूँ, तो ध्यान से सुनिए। और अपने नए टॉपिक, आपको world में पूरे विश्व भर में किसी भी तरीके का टॉपिक चाहिए आप मुझे बिल्कुल बता सकते हैं कमेंट में, मैं उसके ऊपर video दूंगा। क्या किसी के ऊपर रोस्ट video चाहिए, कमेंट कर दो, रोस्ट video भी मिल जाएगा। क्या किसी के ऊपर video चाहिए वो भी मिल जाएगी। क्या किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन का video चाहिए वो भी मिल जाएगा। क्या किसी बिजनेस की गाइडलाइंस गाइडेंस चाहिए वो भी मिल जाएगी। क्या किसी सेक्टर में जाने के लिए प्रोसेस पता करना है वो भी पता लग जाएगा। क्या कोई भी वैकेंसी की तैयारी करनी है, क्या किसी स्कूल कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए क्या प्रोसेस है वो जानना है, या फिर किसी भी सेक्टर के लिए कुछ भी जानना है तो आप कमेंट में मुझे ड्रॉप करके बताते हैं तो मैं उस सब के बारे में आपके लिए video इंडिविजुअली दे दूंगा चैनल पर, इसी पर, ठीक है। चाहोगे तो दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी दे दूंगा। आप बस सब्सक्राइब करके रखिए और जो भी चीज़ें आपको बताई जाती है समझ आती हैं, अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर करा करिए। कमेंट में इतना तो बता ही दिया करिए अपना नाम वगैरह और साथ में video कैसी लगी, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा update है, पूरे एंटायर india का है, पूरे भारत और पूरे हिंदुस्तान के लोगों के लिए update है, ठीक है। तो आप इसमें एक बार रीलोड कर लेंगे क्योंकि SSC की website ने आज एक नोटिस दिया है, इससे तीन दिन से पहले कोई नोटिस आ नहीं रहा था, आज ही आया है ये नोटिस। और अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप देखते हो uploading of tentative answer keys along with candidates response sheet C H S L tier one. C H S L में कितनी वैकेंसी आई थी इस बार आप खुद सर्च कर सकते हैं नोटिफिकेशन में जाके कि सी एच एस एल में कितनी वैकेंसी इस बार आई थी। सी एच एस एल यानी कि कंबाइंड हायर सेकेंडरी, मतलब 12th पास वाली लोगों की जॉब होती है, ठीक है। अब हाँ, इस इस वाली पोस्ट पर जो भी जो भी लोग पूरे भारत से 12th class pass करते हैं, चाहे वो C B S E, state board, Haryana board, Gujarat board, Bihar board, Assam, West Bengal, Maharashtra board, Manipur board, West Bengal board या फिर दिल्ली बोर्ड, ठीक है, पंजाब बोर्ड, राजस्थान बोर्ड से, है ना, उत्तराखंड बोर्ड से, उत्तर प्रदेश बोर्ड से, ठीक है, या मध्य प्रदेश बोर्ड से, झारखंड बोर्ड, उड़ीसा बोर्ड, कहीं से भी पूरे india से अगर आप 12th पास कर लेते हैं तो आप इस पोस्ट का फॉर्म भर सकते हैं। हाँ बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हैं इसका, ठीक है। तो टीयर वन जो आपका सी एच एस एल है, पहला एग्ज़ाम जो फेज़ वन हुआ था उसके लिए कमीशन ने बताया कि हमने एग्ज़ाम कराया फर्स्ट जुलाई से ग्यारह जुलाई के बीच हुआ ये एग्ज़ाम, ठीक है। आज अट्ठारह जुलाई है, यानी आपका पेपर एंड हुए भी सात दिन हो गए, ठीक है। पूरे पूरे देश के अलग अलग सेंटर में एग्ज़ाम चलता है, at different centres all over the country, मतलब पूरे देश के अलग अलग शहरों में ये अपना सेंटर रख के पेपर कराते हैं। The candidates response sheet along with the tentative answer keys are now available and the same can be accessed through the website ssc dot gov dot in. हाँ, डॉट इन है लेकिन ये जी ओ वी है, डॉट एन आई सी नहीं है। डॉट एन आई सी आपका पुराना website था, आपका CHSL नई वैकेंसी का फॉर्म नई website पे आया था और आपका SSC का जो एग्ज़ाम हुआ है उसका फॉर्म पूरा का पूरा आपने नई website से ही भरा था। CHSL का फॉर्म भी नई website पे आया था, नोटिस भी नई website पे आया था और फॉर्म भी नई website पर ही भरा था। इस चक्कर से आंसर की भी नई website से ही देखी जाएगी। कैंडिडेट्स में लो log in by using their registration number और पासवर्ड जो उन्होंने बनाया था अपना रजिस्ट्रेशन करते समय पे उसको डालकर लॉग इन करना है। अब इंस्ट्रक्शन है कि आप अपनी आंसर की को कैसे एसेस करेंगे। अगर आपको चैलेंज करना है तो आप चैलेंज कर सकते हैं। देखिए 2024 का CHSL tier 1 exam हो गया है, 11 जुलाई तक चला है, 18 जुलाई को उसका आंसर की आज आया है। आप अपनी टेंटेटिव आंसर की से अपने आंसर्स मिलाइए, अपनी रिस्पॉन्स शीट को देखिए और एक्चुअल आंसर्स को मिलाइए। आपको लग रहा है कि आपका आंसर सही है और आंसर की में गलत है किसी भी क्वेश्चन पर, तो उस पर आप पर क्वेश्चन 100 रुपये SSC को सबमिट कर कर क्लेम करिए। और अगर आपका क्लेम सही निकलता है, मतलब आप सही निकलते हैं उस आंसर पे और आंसर की देने वाला SSC अगर वहाँ गलत होगा तो फिर आपके मार्क्स डेफिनेटली वहाँ बढ़ेंगे, ठीक है। और मान के चलिए आपका क्लेम गलत है, आपने आंसर की पे सवाल उठाए और आपका क्लेम उठाना गलत हो जाता है उस क्वेश्चन पे, तो वहाँ पर आपका जो नंबर था पहले से वही रहेगा, मतलब ज़ीरो था तो ज़ीरो ही रहेगा। और क्लेम आपका अगर गलत होगा किसी क्वेश्चन पर तो ऐसे में आंसर, आंसर की की तरफ से, यानी SSC ने जो आंसर की बनाई है, तो SSC अपने ऊपर लगे हुए इल्ज़ाम पर, उस क्वेश्चन के क्लेम पर आपको मार्क्स तो देगी नहीं क्योंकि आपका क्लेम गलत है, और साथ ही साथ आपके रुपए भी वापस नहीं करेगी। मतलब जिन लोगों का क्लेम सही होगा और मार्क्स बढ़ जाएंगे उनको मार्क्स भी बढ़ जाएगा उनका और उनके रुपए भी वापस हो जाएंगे। लेकिन जिनका क्लेम गलत होगा उनके पैसे वापस नहीं होंगे और मार्क्स वैसे के वैसे ही रहेंगे जो थे, ठीक है। अब रिप्रेजेंटेशन मतलब क्लेम होता है, आपको अगर डालना है डालिए, 100 रुपये आपसे लिए जाएंगे। अब देखिए आज से लेके 23 जुलाई तक आप आंसर की पर क्लेम डाल सकते हैं शाम के 6 बजे तक, यानी आज 18 जुलाई है और आपको बोला है कि आप 23 जुलाई यानी कि आज से ठीक 5 दिन और, ठीक है, 23 जुलाई के शाम के 6 बजने तक आप इसमें क्लेम डालिए। 100 रुपये पर क्वेश्चन क्लेम डलेगा आपका और इसके बाद आप कोई भी क्लेम या रिप्रेजेंटेशन नहीं डाल सकते। अब कैंडिडेट अपने रिस्पॉन्स शीट का साथ ही साथ वो अपने ये जो आंसर की मिली है टेंटेटिव वाली, इन दोनों का प्रिंट आउट ले सकता है, डाउनलोड कर सकता है सेम 23 जुलाई तक। जो भी कैंडिडेट या जो भी व्यक्ति मुझे पूरे india से, पूरे भारत से ही कहीं से क्यों ना सुन रहा हो, आप सबके लिए मेन इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप सभी लोग 23 जुलाई तक आंसर की देख सकते हैं, अपने रिप-, अपनी रिस्पॉन्स शीट भी 23 जुलाई तक ही देख सकते हैं। रिस्पॉन्स शीट और आंसर की को डाउनलोड भी 23 जुलाई तक ही कर सकते हैं। और साथ ही साथ इनके ऊपर अगर कोई रिप्रेजेंटेशन है या कोई क्लेम है तो वो भी आप 23 जुलाई के शाम के 6 बजे से पहले पहले कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना समझ आया CHSL के सारे कैंडिडेट्स को। इसमें भी लाखों कैंडिडेट्स एग्जाम देते हैं, वैकेंसी कम आती है, हजार हज़ारों में ही आती हैं, सिर्फ लाखों लोग इस पर भी फॉर्म भरते हैं। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट है ये एनेक्सर का। इसमें लिखा है कि आप अपनी रिस्पॉन्स शीट और आंसर की को कैसे देखोगे और कैसे उस पर चैलेंज करोगे। तो सबसे पहले आपको Login पर आना होगा, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड डालना है, कैप्चा डालकर Login करना है। जैसे ही आप Login हो जाओगे अपने डैशबोर्ड पर आओगे, माय एप्लीकेशंस, जिन जिन पर आपने फॉर्म भरा है वो माय एप्लीकेशंस में मिलता है, वहाँ आपको आना है। वहाँ पर आपको CHSL exam का नाम दिखेगा और आपको दिखेगा कब से कब तक फॉर्म भरवाए गए और दिखाया गया होगा कि आप लोगों को कब से कब तक आंसर की देखने का ऑप्शन मिल रहा है। और राइट साइड में नीचे आंसर की चैलेंज का ऑप्शन होगा, उस पर टिक कर लेना। तो सब लोग इस तरीके से यहाँ आ जाओगे। आप आंसर की चैलेंज पर जैसे टिक करते हो तो आप लोगों को चैलेंज सिस्टम मिल जाएगा इस तरीके से। यहाँ पर लिखा होगा एग्ज़ाम का नाम CHSL and your exam name और आपका खुद का जो नाम है वो इधर लिखा आएगा। आप इधर क्लिक here कर लेना और उसके बाद आप आगे बढ़ जाना और आपका क्लेम हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर की अब जैसे ही फॉर्म पर Login करते हैं, SSC के website पर Login करते हैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालकर, तो आप जैसे ही Login करोगे my application section में जाओगे, आपको वहीं पर आंसर की देखने का ऑप्शन मिलेगा और आंसर की पर चैलेंज करने का भी ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो जिसको आंसर की चैलेंज करना हो कर लेना इस तरीके से। मान लीजिए इस तरीके से आप चैलेंज कर लेंगे और किसी को अगर परेशानी हो आंसर की देखने में, रिस्पॉन्स शीट देखने में या चैलेंज करने में, आप मुझे डायरेक्ट कमेंट में मत करना, अपनी डिटेल अपनी डिटेल्स कमेंट में मत देना मुझे, मुझे व्हाट्सअप पर डीएम कर देना। मैंने मोबाइल अपना व्हाट्सअप पर डिटेल्स दे रखा है अबाउट सेक्शन में, या आप कमेंट में भी बता सकते हैं, तो हम आपको फिर उसके ऊपर बता देंगे कि कैसे आप आंसर की देखोगे, कैसे रिस्पॉन्स शीट से अपनी आंसर की को मिलाओगे और कैसे चैलेंज करोगे, ठीक है। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो फर्स्ट टाइम देते हैं CHSL, तो उनके लिए नया होता है। CHSL में कुछ भी ऐसा अटेम्प्ट वाला सीन नहीं होता। SSC के कोई से भी एग्जाम में ऐसा नहीं है कि दो बार दे सकते हैं, तीन बार दे सकते हैं, लाइफ टाइम दे सकते हैं SSC के सारे एग्जाम्स को, अगर आपकी उम्र एज लिमिट उसके बीच में आ रही है जो फॉर्म में मांगी गई है, तो आप जितनी बार भी SSC के एग्ज़ाम्स को लिख सकते हैं, ठीक है। अब आप जैसे Login कर जाते हैं, रोल नंबर पासवर्ड डाल के Login कर जाते हैं, तो उसके बाद आपको यहाँ पर दिखता है, आप चैलेंज कर दोगे। किस मान लीजिए आपने चार क्वेश्चन के आंसर पर चैलेंज किया है कि आंसर की में गलत है और आपके सही है, चार पर आपने चैलेंज किया है, तो चार क्वेश्चन पर चैलेंज करने के या फिर चार क्वेश्चन पर रिप्रेजेंटेशन आपकी तरफ से करने के चार सौ रुपये लग जाएंगे पर क्वेश्चन सौ रुपये। तो चार सौ रुपये आपको फिर यहाँ पर अपना दोबारा से Login करके पेमेंट के सेक्शन में जाके प्रोसीड फॉर पेमेंट करके आपको पेमेंट करने होंगे, ठीक है। इस तरीके से आप पे कर दोगे और आप आसानी से अपने पेमेंट करने के बाद जैसे ही आप पे कर दोगे उसके बाद जमा कर देना, सबमिट कर देना, आपका आसानी से। देखिए यहाँ पर करा गया है, देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति ने उसका रोल नंबर आ रहा है, उसने एक क्वेश्चन आईडी लिखी हुई है तीसरे वाले पॉइंट में। क्वेश्चन आईडी मतलब उसने एक नया क्वेश्चन सिलेक्ट किया है, उसको उसने क्लेम किया है। उसके बाद आप नीचे देखते हो तो आपको दिखेगा इस कैंडिडेट ने तीन क्वेश्चन पर अपना क्लेम किया है। मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर एक कैंडिडेट है जिसने तीन क्वेश्चन पर क्लेम किया है, तो उसको तीन सौ रुपये देने होंगे। तीन क्वेश्चन पर तीन सौ रुपये उसको यहाँ पर पे करने होंगे, ठीक है। और ये तीन सौ रुपये वो जमा करेगा, ठीक है। उसके बाद ही ये तीन सौ रुपये वो जमा करेगा, तब जाके ही उसका रिप्रेजेंटेशन फाइनली जमा होगा, उसका चैलेंज जमा होगा तीन सौ रुपये से जमा करने के बाद। और मान के चलिए उसके इस क्लेम में तीन में से दो जगह वो सही निकलता है और आंसर की गलत है, तो दो क्वेश्चन में उसके नंबर मिल जाएंगे। तीसरा उसका क्लेम गलत होगा तो मान लेते हैं कि उस वाले क्वेश्चन में उसको उसके सौ रुपये का नुकसान हो जाएगा, ना तो उसको पैसे मिलेंगे ना उसके मार्क्स बढ़ेंगे। लेकिन जहाँ वो सही होगा उसके वहाँ पर मार्क्स भी बढ़ा देगा SSC, और साथ ही साथ उसके जो रुपए हैं सौ, दो सौ या तीन सौ वो उसको वापस करेगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस आप समझ गए क्लेम करने का और आंसर की देखने का, रिप्रेजेंटेशन करने का, ठीक है। तो रिस्पॉन्स शीट आंसर की इस तरीके से देखी जाएगी, चैलेंज भी इस तरीके से होगा और पेमेंट भी इस तरीके से होगा। और इसी तरीके से यहीं पर एक प्रिंट नाम का ऑप्शन होगा जिससे आप आंसर की और रिस्पॉन्स शीट को अपने पास डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो यही था SSC की तरफ से नोटिस chsl का। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये website होती है, यहाँ पर Login और रजिस्टर पे आप क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर डालना है, यहाँ पासवर्ड डालना है। इसको सी करोगे तो आपको दिख जाएगा आपका पासवर्ड क्या है, आप देख कर डाल सकते हैं। कैप्चा डाल देंगे ये सेम यहाँ पर, और Login पर क्लिक करके आप आसानी से अपने आंसर की को देखिए, उसको डाउनलोड करिए और क्लेम करना है तो वो भी करिए तेईस जुलाई के शाम के छः बजे से पहले तक। किसी का कोई पॉइंट हो बताए, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में नए टॉपिक ड्रॉप, ड्रॉप करता रहे। और अगर world में किसी भी व्यक्ति पर रोस्ट video भी चाहिए तो भी बता देना, वो भी आ जाएगी चैनल पर, ठीक है। और, और इसके अलावा कोई दूसरी वीडियोस भी चाहिए आप वो भी बता देना, आपके लिए चैनल पर दे दी जाएगी, ठीक है। चलिए मिलता हूँ, तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद।